Hello everyone, welcome back to my channel and I am Nidhi तो आज का वीडियो बहुत इंट्रेस्टिन है Weight Loss क्या होता है, हम बहुत सारा खा रहे होते हैं हमें पता नहीं होता है, हम इतना काम करते हैं, हम इतने ठक जाते हैं कि भूख लगते हैं, हम कुछ खा लेते हैं तो पानी जो है ना वो weight loss को बहुत ज़ादा support करता है weight loss करते हैं वेट loss को जो journey आपके उसमें support करेगा तो सबसे पहले आपको habit बनानी पड़ेगी कि आप पानी अगर आप पानी का इंटेक अपका proper रहे आपके सारे organs properly काम कर पाते हैं, kidney आपकी properly काम करते हैं, जो कि toxins को filter करती हैं, तो पानी अच्छे से रहेगा तो वो toxins को अच्छे से filter कर पाएगी, आपकी body से unwanted चीज़े जो हैं वो अच्छे से निकल पाएगी, इसलिए पानी आपको ज़रूर पीना है, उसके लाव आपके जो stomach health है, gut health है, वो भी काफी अच्छी लेते हैं, अगर आप पानी पीते हो, तो आपका उस constipation या dehydration की problem नहीं होती है, दूसरा, अगर आप पानी पीते हो, तो आपको भूग नहीं लगते हैं, कई बरी क्या होता है, कि हमें, मैं पहले पुराने वीडियो में भी ये बात बता है, तब फिर कुछ और खाओ, तो हम छोटे थे तब ममी ये बात बोलती थी, तो ये ऐसा, मतलब होता ही है, अगर आपको प्यास लग रही है, तो भी आपको ऐसा लगे है, कि मैं कुछ खा लेती हूँ, तो ऐसा नहीं करना, अगर आप time to time पानी पीते रहेंगे दिन पर में अगर आपके hydration levels maintain है, तो आपको भूग भी कम लगेगी, और definitely जब भूग आपको कम लगेगी, आप कम खाओगे, तो आपका weight loss में help होगी, तो इसलिए पानी, जबी भी आपको लगे, पहले पानी पीजे, तो अब इस challenge में आपको क्या करना है, आपको challenge में 8 से 10 glass पानी पीन तो आप पाने से कीजे, तो दो glass तो आपके यहाँ होगे, बाकित दिन भर में भी आप खाना खाने के आदे घंटे पहले पानी ज़रूर पीजे, उससे भी आपका metabolism अच्छे से काम करेगा, और आपकी भूग जो होगी, आपके sugar levels भी अच्छे से maintain होगे, तो इस चीज को आ आप पानी जो है को खाने के आदा घंटे पहले जरूर से कोशिश करें के पीजे, अगर आपको आदत नहीं है, आपको बहुत ज़दा पानी पिया नहीं जाता है, करी बारी लोग ऐसा बोलते हैं कि इतना तो आपको ज़दा पानी नहीं पीना है, आपको एक ग्लास करके प पानी पीना है, एक बार में अपने ग्लास पानी एक सांस पी लिया तो फिर आपको अठकना जैसे फील होगा वॉमिट जैसे फील होगा तो वैसा नहीं करना है, दो तीन मिनिट बीजे पानी पीते हैं, बैट करके पीजे तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है, पानी का rum हैं या आप वह भी कर सकते हो या फिर आप एक चीज कर सकते हो किआ आप अपने फ्रिज जो रहता है पर आप एक 지ए पर मैगनेट सा चिपका लोगार रिख लिख़ण लोका है सब रहता है आप आप अपको पतानी करते हो तो उसके आपसे आप अपने पानी फिली तो डेली अटलीस आप एट ग्लास पानी जरूर पीजे उसके अलावर जो आपकी डाइट है उसमें भी आप कोकोनेट वाटर दूद ये इस टाइप की चीजे आप ले सकते हो अगर आप वरकाउट करते हो तो थोड़ा सा एक दो ग्लास पानी और ज्यादा पीजे अगर आप चाय कैफिन बहुत जादा कंजीम करते हो तो पानी कंटे का आपका और बढ़ जाना चाहिए लेकिन आठ ग्लास पानी तो आपको पीना ही पीना है तो ये चैलेंज जो है ये आप लीचे और इसको आप अटलीस वन वीक तक फॉलो कीजे आपको बोटल भी ले सकते हो प्ला ये सब चीजे भी आप कंजीम कर सकते हो अगर आपको जो भी पसंद है बट मैं दो तीन रेसेपी आपसे नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी जिसको कि आप इजीली बना सकते हो अपना टेस्ट भी चेंज कर सकते हो वो आपके पानी कंटेक भी मेंटेन करेंगे और फॉलो कीजिए और कॉमें मेरे नेक्स्ट वीडियो में मुझे अपडेट जरूर दीजेगा कि आप कैसा फील करेंगे ये मेरी गारेंटिय कि आप कुछ अच्छा जरूर फील करेंगे आपका कोई डाउट है या आप कुछ और मिचसे पूछना चाते है तो कॉमेंट में कि आपसे एक नए वीडियो में तर तक के लिए बाई टेक केर और स्टेए हल्दी बाई